नमस्कार गोरक पूर नियूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पूजा वर्मा आगे बढ़ने से पहले एक मिसर सुर्खियों पर गोरक पीट अधीशे रियों मुख्यमंद्रियोगी आदित नात रविवार को चड़ाएंगे गुरू गोरक नात को लोग आस्था कि खिचडी लाको की संख्या में जुटेंगे श्रधालू शुक्रवाल साम से ही पहुशने लगे आस्थावान बाबा गोरक नात को चड़ाय जाने वाला अन्य वर्स भर वित्रित होता है जरूत मंदों में खिचडी मेला में पैसा चीनने वाली दो महिला अभियुकताओं को गुरक नात थाने की पुलिस ने किया गरिफतार एक हसार एक सो बीस रुपिया नगद वपर्स किया बरामत भेजा जेल स्पी सिटी कि शुकुमार विश्नोई ने दी जानकारी सांसत विधायकों की साथ सीयम योगी ने की गुरक पूर मंजल के विकास कारियों की समीक्षा बैचक कहा जनकांक शाओ के अनुरूप नए विकास कारियों के प्रस्ताव देज जन प्रतिनी धी पीएम मोदी के मार्ग दर्शन में विकास की नई पहचान के साथ आगे बढ़ा है गुरक पूर मंजल सार्व जने का स्थल पर अश्लील प्रैंक वीडियो बनाकर सोसल मीडिया पर डालने वाले अब्युक्त अमित यादों को कैंट आने के पुलिस ने किया गरिफतार भेजा जेल सियो कैंट योगी इंडिर सिंग ने दी जानकारी दिवंगत होमगार्ट्स जवान के परिजन को सीम योगी ने 134 लाग का चक ज्यूटी से घर जाते वक्त गत वर्स 18 मार्च को सड़क हादसे में नारदमूनी की हो गई थी मृत्यू मुख्यमंत्रियोगी आदितिनात ने कहा भरण पोशन और बच्चे की सिक्षा में नहीं आने दी जाएगी दिक्कत चिल्वाताल थाना शेट्रे के मानी राम सिक्ट और बाजार चौराहे के पास खड़े पिंटू सिंग का चैन वा पैसा चीनने और जान से मानने की नियत से गोली मानने के आरोपी गोरवियादो उर्फ गोलू जिते इंडर मौरे और नागे इंडर मौरे को चिल्वाताल और स्वाट पुलिस की टीम ने किया ग्रिफतार दो पिस्चल एक तमन्चा किया बरामत भेजा जेल एस पे नौर्थ मनोश कुमार रवस्ती ने दी जानकारी मकर संक्राथी के परवव पर गुरकनत मंदिर वश्त दालो की सुरक्षा के दस्टिकत ATS कमांडो दस्तावा ब्लैक कैच कमांडो सहित भाली संक्या में पुलिस बल किये गए तनात इडिजी जोन अकिल कुमार ने कहां मंदिर के अंदर भी है फोर लेयर में मल्टी सेक्योर्टी प्लान सुरक्षा के है पकता इंतिजाम सा कुसल संपने कराएंगे कि चुड़ी मेला पंदर जन्वरी को है मकर संक्रांती का पर्व लेकिन चौदर जन्वरी को बड़ी संख्या में दूर दराजवा गाउंस याई शुद्धालू ने अपनी परंपरा के अनुसार गुरु गोरक नात को चड़ाई खिचड़े शुद्धालू ने कहा सच्चे दिल से जो भी फर्याद करे उसकी पूरा करते हैं कुरु गोरक शनात जी मनोकामना यहां से नहीं जाता है कोई खाली हाथ गोरक पूर महसों में लगाए गए है विविनि प्रकार के स्टॉल उत्तर प्रदेश राज ग्रामी नाजीव का मिशन प्रबंध इकाई की महिला उत्पादक समू ने भी लगाया स्टॉल कहा स्टॉल से लोग बहुत पसंद से कर रहे हैं समानों की खरिदारी इंजिनियर सिटी चैप्टर गोरक पूर के नए कारकार्णी के सपत ग्रहन स्टमारों का हुआ आयोजन नौन निर्वाचित पदादिकारियों ने कहा संसा और उसके सदस्यों की तरक्की के लिए करते रहेंगे कारे और लगता शीत लहर और कोहरे से दो दिनों से खिलकिलाती धूप से आम जिन्मानस को मिली रहत जिला अबदाव शीशागे गौतम गुपता ने कहा अभी भी बीस तारीक तक शीत लहर और कोहरे के कार ठंड़क रहेगी बरकरार अब खबरे विस्तार से गोरिकनात मंदिर में खिचड़ी के रूप में चुढ़ाया जाने वाला अन्यवर्जबा जरुरतमंदों में वित्रित किया जाता है मंदिर के अन्यचेत्र में कभी भी कोई जरुरतमंद पहुचा, खाली हाथ नहीं लोटा ठीक वैसे ही जैसे बाबा गुरकनाद को खिश्डी चढ़ा कर मनत मांगने वाला कभी निराश नहीं होता अरुन दैकाल में मकर संक्रांती का महापर्वर रविवार को मनाया जाएगा इस दिन उत्तर प्रदेश बिहार तथा देश के विविन भागों के साथ साथ पडोसी राश्र नेपाल से भी कुल मिलाकर लाखों की तादात में श्रिधालो शिवावतारी बाबा गुरकनाद को खिश्डी चढ़ाएंगे अनुस्थानिक कारेकरमो का संकनाद शनीवार भोर में तीन बजे के बाद ही हो जाएगा भोर से पहले गोरक्ष पीट की तरफ से पीछधी श्वर योगी आदितिनाद खिश्डी चढ़ा कर बाबा को भोग अरपित करेंगे इसके बाद नेपाल लाज परिवार की ओर से आए खिश्डी बाबा को चढ़ेगी इसके बाद मंदिर के कपाट खोल दिये जाएंगे और जन सामाने की आस्था खिश्डी के रूप में निवेदित होनी शुरू हो जाएगी मंदिर वप्रशासन की ओर से खिश्डी महा पर्व को लेकर शद्धालों की सुरक्षा वसुविदा का पूर्ण इंतजाम किया गया है गोरक्ष मीठा दीसवर एव मुक्यमंटरी खुद सभी विवस्थाओं पर नजर बनाये हुए हैं मकर संक्रांती पर्व को लेकर मंदिर वप्रशासन की तरफ से उनके ठहरने और अनिस विधाओं का पूरा इंतजाम किया गया है प्रसासन की तरफ से रैन बसेरों में भी पूरी विवस्था की गई है इस बीच हजारों शरत धालों ने शनीवार को भी बाबा गुरकनात को खिश्री शड़ाई गुरकनात मंदिर समाजिक समरस्ता का ऐसा केंद्र है जहां जाती पंथ मजभब की बेढ़ियां तूटती नजर आती है इसके परिसर में क्या हिंदू क्या मसल्मान सबकी दुकाने हैं यानि बिना भेद भाव सबकी रोजी रोटी का इंतजाम है यही नहीं मंदिर परिसर में माह भर से अधिक समय तक लगने वाला खिश्री मेला भी जाती धर्म के बटवारे से इतर हजारों लोगों की अजीवका का माध्यम बनता है गुरकनात मंदिर में खिश्री शड़ाने की परंपरत रिता योगीन मानी जाती है मानिता है कि तद समय आधि योगी गुरू गुरकनात एक बार हिमाचल प्रदेश के कांगडा जिले में स्थित माजवाला देवी के दरबार में पहुचे माने उनकी भोजन का प्रबंद किया कई प्रकार के वेंजन देख बाबा ने कहा कि वह तो योगी हैं और भिक्षा में प्राप्त चीजों को ही भोजन रूप में ग्रहन करते हैं उन्होंने माजवाला देवी से पानी गर्म करने का अनुरोद किया और स्वैम भिक्षा अटन को निकल गए भिक्षा मांगते हुए वह गोरक पूरा पहुचे और यहीं धुनी रमा कर साधना लीन हो गए उनका तेज देख तभी से लोग उनके खपर में अन चावल डाल दान करते रहें इस जोरान मकर संक्रांती का पर्व आने पर यह परंपरा खिषडी पर्व के रूप में परिवर्तित हो गई तब से बाबा गोरक नाथ को खिषडी रहने का क्रम हर मगर संक्रांती पर अरनिस जारी है कहा जाता है कि उधर ज्वाला देवी के दरबार में बाबा की खिषडी पकाने के लिए आज भी पानी उबल रहा है गुरकनाथ थाने की पुलिस ने खिषडी मेला में पैसा चीनने वाली दो अभियुकताओं को गिरिफतार किया है जिसके संबंध में अस्पिसिटे करश्ण कुमार विश्णुई ने बताए कि 14 जनवरी को वादी द्वारा थाना गुरकनाथ पर लिकित तहरीर दिया गया गुरकनाथ थाने के कौनस्टेबल पवन कुमार महला कौनस्टेबल आंचल पांडे पूजा भाती सामिल रहीं इस संबंध में गुरकपूर नियोज से बात करते हुए S.P.C.T. कृष्ण कुमार विश्णुई ने कहा उसके बाद में उन दोनों महिलाओं को आइडिंटिफाई किया गया केमरा के माध्यम से और उनको गिरफ्तार किया गया और उनके पास से बरामत की में वही पर्स और 1120 रुपे बरामत किये गये हैं सांसदो विधायकों के साथ विशेस बैचा कर मुक्हिमंट्रियोगी आदे तिनाथ ने शनिवार को गुरिकपूर मंजल की विकास पर योजनाओ की प्रगिति का हाल जाना उन्होंने सलसलेवार गुरिकपूर महराजगंज देवरियावा कुशी नगर जिनपदों से आए सांसदो विधायकों से उनके शेटर की विकास योजनाओ और समस्याओ की चानकारे ली सबसे कहा कि शेटरी की समस्याओं के समधान हेतु और शेटरी जनागांक्षा के अनुरूप नए विकास कार्यों का प्रस्ताव शासन को उपलब्द कराएं इन प्रस्तावों पर त्वरित कारवाई होगी बैचक में मुक्यमंत्री ने कहा कि प्रधार मंत्री नरींद्र मूदी के मार्ग दर्शन में गुरखपूर मंडल विकास की नई पहचान के साथ आगे बड़ा है मंडल को गुरखपूर खादकार खाना एम्स रिजनल मेजकल रिसर्च सेंचर बी आईडी मेटकल कॉलेज में सूपर स्पेसिलिटी पिप्राइट चीने मिल आयूश विश्विद्याले सैनिक स्कूल कुशीनगर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट जैसे अनेक बड़ी परियो एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है जनप्रती निदियों की जिम्मेदारी है कि वे जैनता के बीच रहकर विकास कारियों की चर्चा करें विकास को लेकर उनकी और अकांक्षाओं को जाने तथा उसकी अनुरूप प्रस्ताव शासन को प्लब्द कराएं मुकि मन्तری योगी आधित नात ने कहा कि जनप्रती निदि शीत लहर के बीच आम जनमानस के सास सथ हेती किसानी और गोवन्स आधि की सुरक्षा के लिए की गई विवस्थाओं के जानकारी रखे और सत्प निगरानी करते रहें मुक्य मंट्री ने कहा कि प्रदीश में धान खरीद 104 रूप से चल रहा है जब तक एक भी किसान क्रैकेंडर पर आएगा खरीद जारी रहेगी स्रीत लहर के बीच क्रैकेंडरों की विवस्थाओं का जनप्रतिनी धी भी निरक्षन करते रहे मुक्य मंट्री ने कहा कि प्रदान मंट्री नरीनर मोदी के ट्रेन, टेकनोलोजी और टूरिजम मंत्र को आत्मेशाथ कर उत्तर प्रदीश शम्रिद्धी के नए सोपान चल रहा है बहतर कानून विवस्था तथा नीतिगत सुधारों के माध्यम से आजदीश दुनिया में निवीश का स्रेश्तम कंतव विबन कर उपरा है इस शवी का फाइदा कुरकपूर मंजल को भी अधिक-धिक मिलना चाहिए जनप्रती निधी के रूप में शांसत विधायक अपने छेत्रे के ब्राण एमबेसजर है अपने छेत्रे की खूबियों से देश दुनिया को परिचय कराने के लिए आपको ठोस प्रियास करना होगा मुखी मंट्री ने बताया कि आगामी 10 से 12 फरवरी को उत्तर प्रदेश कलोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जा रहा है समिट से पहले दुनिया भर के निवेशकों को उत्तर प्रदेश में निवेश का आमंत्र देनी की हमारी कारी योजना को आशा तीद सफलता मिली है विदेश में रोड शो की सफलता के बाद अबदीश के प्रमुक महानगरों में उद्योग जगत को आमंत्रत करने रोड शो का आयोजन हो रहा है G.I.S. 2023 एतिहासिक होने जा रहा है व्यापक निवेश से बड़ी संख्या में रोजगार के उसर शुजित होंगे जिसका शीधा लाब हमारी युवाओं को मिलेगा उन्होंने कहा कि विदेशी और घरेलू निवेशक रोड शो सेह प्रेणा लेते हुए अनेक जनपदों ने जिला अस्तर पर निवेशक संबेलन आयोजित किये और हजारो करोण के निवेश प्रस्ताव प्राप्त किये ऐसी ही प्रियास को रखपूर मंजल में भी किये जाने चाहिए जनपदी निवेशक संबेलन के आयोजियन के लिए शांसत के निटतों में विधायगर कमान सम्हाल ले जिला प्रशासन और योगिक अवस्थापना विभाग इन्वेस्ट यूपी और मुख्यमंटरी कारिया सही योग ले अपने शेटर की उद्यमियों वैपारियों प्रवासी जनों से समवाद संपर्क बनाये उन्हें प्रदेश सरकार की और योगिक नीतियों सेक्टोरल पॉलिसी की जानकारी दे अपने शेटर की संभावनाओं का परिशेदे और निवीश के लिए प्रोश साहि करें जन प्रती निदियों के सही योग से यहाँ इन्वेस्टर समिट नई उचायों को चूने वाला होगा सांसद विधायगाड प्रदेश सरकार की नई योगी की नीतियों का व्यापक प्रचार प्रशार करें सीम योगी ने कहा कि लोगों की सुविधा, सुरक्षा और सम सरकार की नीथियों के मूल में है इसलिए जनपृती निधियों की चवी निर्मार में सहायक है गुलवत्ता और समय बद्धता सुनिश्चित करने में जनपृती निधियों को योगदान करना होगा उन्होंने कहा कि तक्निक का बहतर इस्तमाल करें आज शोसल मीडिया समवाद का बेहतरीन माध्यम बनकर उबरा है सभी सांसत विधायगड़ों को इस मंच का उपयोग करना चाहिए केंद्र वा राज सरकार की लोक कल्यानकारियों योजनाओ और योगिक नीतियों रोजगार परक कारेक्रमों के बारे में सकरात्मक भाव से सोशल मीडिया मंच पर अप मेंद्र सिंग समेथ गोरपूर मंचल के सांसत वाविधायक उपस्तित रहें कैंट थाने के पुलिस ने सावचनी कस्तर पर असलील प्रैंक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डालने वाले अभ्युक्त को गरिफतार किया है जिसके संबंद में सियो कैंच योगेंद्र सिं यह कारे करीब 6 माल से कर रहा है पहले यह प्रैंक वीडियो रामगरताल नौकायन पर बनाता था यहां पुलिस के द्वारा मना किया गया तो यह कृत्त वी पार्क मोहदेपूर्थाना कैंट में शुरू कर दिया था उक्त कृत्ते के संबंद में लोगों द्वारा शिकायत कमाता था इसके इसकृत्य से समाज में गलत संदीज फैल रहा था और लोग अपने परिवार के साथ वी पार्क में जाने में शर्मसार हो रहे थे ऐसे कारे करने वालों के विरुद कैंच पुलिस द्वारा अभियान चलाए गया है जिसमें ऐसे लोगों के विरुद कानून कारवाई की जा रही है उक्त अभियान के क्रम में अभियुक्त अमितियादो द्वारा अशलील प्रैंक वीडियो बनाने वा सोसल मीडिया पर अपलोड किया गया जिसके कारण अभियुक्त को आईटी एक्ट के तहद गिरुद कर जेल भेज दिया गया और साजनिक अस्था स्वारी कॉंस्टेबल ब्रिजपार्स शामिल है इस संबंद में गुर्णपूर नियोस से बात करते हुए स्यों कैंट योगेंदु सिंग ने कहा जान अईला भी हुँ आए और तो हुआख धूक धूक करे दूक धूक करे हमार फुलोड़ी ते हमार प्रहलोड़ी का इस प्रहन से क्वेश्ट मेंड़ार जोड़ी थे आपयोड़ी थे चाहति हैंशना के शना कि तोल दोलोड़ी है कि यह एक वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा था जिसमें एक योग दोरा प्रेंग मीडियो बनाके डाले गए थे उस सम्मद में जब यह सुचना पुलिस को पाप थो तो तुरत संग्यान में लेते हुए एक अगयोग थाना कायन पर पंजिकत किया गया अगयोग पंजिक करने के पच्चार थाना पुलिस दोरा आरोपी अमित प्यादों को विरतार कर लिया गया है और उस सम्मद में विदिक प्रक्रिया प्रेचलित है साथी साथ इस तरीके के जो भी असनील वीडियो सोशल मीडिया पर डालते हैं उनके विरत लगातर अभ्यान चलाया जाएगा और उनके विरत लगातर करवाई कीज़ें जनता के प्रती समवेदन सील मुक्की मंट्री योगी आदितिनाथ ने सड़क हादसे में दिवंगत होमगार्ज जवान नारद मुनी के परिजन को कुल 34 लाख रुपए की सहायता रासी का चेक सौपा उन्होंने सांतवना देते हुए बेहदात मेता से यह भी कहा कि भरन पोशन और बच्ची की बेहतर सिक्षा में कोई भी दिक्कत नहीं आनी दी जाएगी शनीवार सुभा सियम योगी ने गुरकनाद मंदिर इस्तित अपने सभा का क्षमे होम गार्ज जवान स्वरगे नारद मुनी के परिजन पिता और पुत्र से मुलाकात की इस जोरान उन्होंने शहायता धनरासी के रूप में क्रम सा 30 लाख वा 4 लाख रुपए का चेक अरुफा गंज निवासी नारद मुनी की 18 मार्च 2022 को जूटी से घर जाते वक्त सड़क हाथ से में मृत्यों हो गई थी वहाँ बी कमपनी नगर शेट गुरकपूर में तैनात थे उनकी पतनी के मृत्यों पहले ही हो चुकी है उनका एक मात नावाल एक पुट्र 11 वर्सी अजय कुमार है जिसकी देख भाल उसके दादा जी परशुराम द्वारा की जाती है साहता रासी के चिक प्रदान करने के दोरान मुख्यवन फ्योगी आदित इनात ने सुरगे नारद मुनी के पिता प्रशुराम और बेटे अजय कुमार को सांतवना देते हुए कहा कि उनके रहते परिशान होने की आऊशक्ता नहीं है हर परिस्तिती में वह मदद करने को ततपर मिलेंगे उन्होंने एजय कुमार को आशिरवात देते हुए खूब पढ़ने के लिए प्रेरित किया कहा कि कोई भी दिक्कत आये तो मुझे बताओ हर दिक्कत दूर होगी कास था कि खिचडी लाकों की संख्या में जुटेंगे श्रधालू शुक्रवाल साम से ही पहुशने लगे आस्थावान बाबा गुरकनाथ को चड़ाये जाने वाला अन्य वर्स भर वित्रित होता है जरुत मन्दों में किचडी मेला में पैसा चीनने वाली दो महिला अभियुकताओं को गुरकनाथ ठाने की पुलिस ने किया गरिफतार एक हसार एक सो बीस रुपिया नगद वपर्स किया बरामत भेजा जेल स्पी सिटी कि शुकुमार विश्नोई ने दी जानकारी सांसत विधायकों कि साथ सीयम योगी ने की गुरकूर मंजल के विकास कारियों की समीक्षा बैचक कहा जनकांक शाओं के अनुरूप नए विकास कारियों के प्रस्ताव देज जनप्रतिनी धी पीएम मोदी के मार्ग दर्शन में विकास की नई पहचान के साथ आगे बढ़ा है गुरकूर मंजल सार्वजनिक अस्तल पर अश्लील प्रैंक वीडियो बनाकर सोसल मीडिया पर डालने वाले अब्युक्त अमित यादों को कैंट आने के पुलिस ने किया गरिफतार भेजा जेल सियो कैंट योगी इंडिर सिंग ने दी जानकारी दिवंगत होमगार्ट्स जवान के परिजन को सीम योगी ने 134 लाग का चक ज्यूटी से घर जाते वक्त गत वर्स 18 मार्च को सड़क हादसे में नारदमूनी की हो गई थी मृत्यू मुख्यमंत्रियोगी आदितिनात ने कहा भरण पोशन और बच्चे की सिक्षा में नहीं आने दी जाएगी दिक्कत चिल्वाताल थाना शेट्रे के मानी राम सिक्ट और बाजार चौराहे के पास खड़े पिंटू सिंग का चैन वा पैसा चीनने और जान से मानने की नियत से गोली मानने के आरोपी गोरवियादो उर्फ गोलू जिते इंडर मौरे और नागे इंडर मौरे को चिल्वाताल और स्वाट पुलिस की टीम ने किया ग्रिफतार दो पिस्चल एक तमन्चा किया बरामत भेजा जेल स्पी नौर्थ मनोश कुमार रवस्ती ने दी जानकारी मकर संक्राथी के परवपर गुरकनत मंदिर वश्त धालो की सुरक्षा के दस्टिकत ATS कमांडो दस्तावा ब्लैक कैच कमांडो सहित भाली संक्या में पुलिस बल किये गए तनात देजी जोनकिल कुमार ने कहां मंदिर के अंदर भी है फोर लेयर में मल्टी सेक्योर्टी प्लान सुरक्षा के है पकता इंतिजाम सा कुसल संपने कराएंगे कि शुड़ी मेला पंदर जन्वरी को है मकर संक्रांती का पर्व लेकिन चौदर जन्वरी को बड़ी संख्या में दूर दराजवा गाउंस याई शुडधालू ने अपनी परंपरा के अनुसार गुरुगोरक नात को चड़ाई खिचड़े शुडधालू ने कहा सच्चे दिल से जो भी फरियात करे उसकी पूरा करते हैं गुरुगोरक शनात जी मनोकामना यहां से नहीं जाता है कोई खाली हाथ गुरुगोर्पूर मोहसों में लगाए गए है विविनि प्रकार के स्टॉल उत्र प्रदेश राज ग्रामी नाजीव का मिशन प्रबंध इकाई की महिला उत्पादक समू ने भी लगाया स्टॉल कहा स्टॉल से लोग बहुत पसंद से कर रहे हैं समानों की खरिदारी इंजिनियर सिटी चैप्टर गुरखपूर के नए कारकार्णी के सपत ग्रहन स्टमारों का हुआ आयोजन नौन निर्वाचित पदादिकारियों ने कहा संसा और उसके सदस्यों की तरक्की के लिए करते रहेंगे कारे और लगता शीत लहर और कोहरे से दो दिनों से खिलकिलाती धूप से आम जिन्मानस को मिली रहत जिला अबदाव शीशागे गौतम गुपता ने कहा अभी भी 20 तारीक तक शीत लहर और कोहरे के कार ठंड़क रहेगी बरकरार ब्रेक के बाद आपका स्वागत है चिलवाताल धाना शीतर के मानी रमसिक चौर बाजार चौराहे के पास खड़े अपराधियों ने पिंटो सिंग का चैन वा पैसा चीन पिंटो सिंग को जान से मानी की नियत से गोली मार दी जिससे पैर में गोली लग गई अपराधी गोली चलाते हुए फरार हो गए चिलवाताल पुलिस ने स्वाज टीम की मदद से तीन अभियुक्तों कोरव यादो उल्फ गोलू पुत्र सुरेंडे निवासी रामपुर्चक थाना चिलवाताल जितीन रमौरी पुत्रस्वरगी अभिनंदन मौरी निवासी सि उनको ग्रिफतार करने के लिए टीमें गठित कर दी गई हैं उन्हें भी बहुत ही जल्द ग्रिफतार कर लिया जाएगा पुलिस लाइन इस ते तो वाइट हाउस के सभागार में एस पे नौत मरुश कुमार अवस्ती ने बताया कि पिंटो सिंग को जान से मानने की नियत स अवैद असलहा से पैर में गोली मार कर चैन और पैसा लेकर गोली चलाते हुए अपरादी फरार हो गये गौरव यादों के उपर विभिन थाना अंतरगत आठ मुकदने पंजिक्रित हैं जो चिल्वाताल थाने का हिस्ट्री शीटर भी है जितन रमौरे और नागें रमौर के खिलाफ चल्वाताल थाना अंतरगत चार चार मुकदने पंजिक्रित हैं गिरिफतार अभ्युक्तों के पास से 32 नगत घटना में प्रियुक्त दो नाजाय स्पिस्चल 32 बोर दो अदद जिन्दा खोका कार्तूस एक अदद अवैत तमंचा 315 बोर अभ्युक्तों गड़ कमलापती तिवाली कॉंस्चिबल इंडरेश कुमार वर्मा मौजूद जहे संबंध में गुरेपूर नियोस से बात करते हुए स्पे नौत मरुष कुमार वस्ती ने कहा हुए ने अद्रिद्डा ने कुमार ने कुमार वस्ती ने कुमार आपका को अभी तापर शारू जला आपका ने इन घरोले ने डिया था? अद्धा कुमार ने आता है? बटूँ किव त सबसा लॹका स्बसान 금 त सबसां रहो क्वैसल क्वैसल दिनांक 12 जनवरी 2023 को थाना चिलवा ताल में सिक्टोर के पास पिंटू सिंग और उनके एक साथी के साथ में कुछ लोगों ने मारपीट की उनके पास से पैसे चीनने का प्रयास किया और उनके पैर में गोली मार लिए इस सूचनपर थाने में अभ्योग पंजिकरत किया गया और स्वाट टीम के साथ साथ थाने की टीम लगाई गी इसमें आज तीन अभ्योगतों को गिरिफतार करने में पुलिस को सफलता मिली है जिसमें गोरो यादो, जीतेंद्र मोरिया और नागेंद्र मोरिया ये तीन लोग हैं ये तीनों पूर्व के बड़े अप्रादी हैं गोरो यादो पर आठ मुकद्ने कायम हैं जो कि चिल्वताल थाने का शीटर है इसके अलावा जीतेंद्र मोरिया और नागेंद्र मोरिया पर चार-चार मुकद्ने हैं जिन में से लूट और लकैती के भी मुकद्ने हैं एचेस भी है गोरो यादो चिल्वताल थाने का और इसी के द्वारा जो तमंचे बरामद हुए हैं उनको बेचा गया है दूसरे लोगों को दिया गया है अभी तक जो जांचे प्रकाश में आया है कि उसमें तीन और लोग वहां पे मौझूद थे उनकी भी तलाश पुलिस ट्रीम द्वारा की जा रही है उनकी भी शीगर ग्रिफतारी की जाएगी और जो तीन तमन्चे बरामद हुए हैं उनके बारे में भी च्छानविंग की जा रही है कि वो किस से इसके पास आये किस के दौरा बेचे गए जो इसके दौरा इसके दौरा इसके माल हुआ ये दोनों आपस में पूर परचित हैं दोनों प्रापर्टी का कुछ काम करते हैं उसमें आपस में बिवाद हुआ है इसमें जो पिंटू मधेशिया है वो भी स्षीटर है अपरादी है और पिंटू सिंग जिसके गोली लगी है उसके उपर कोई अपराद नहीं है लेकिन उसका साथ ही जो था उसके उपर अपराद है। साथ ब्लेक कैट कमांडो भी लगाए गए हैं जिसके संबन्द में ADG जोन अखिल कुमार ने बताया कि खेचरी मेले को देखते हुए सुरच्छा विवस्था की कई लेयर में बाटा गिया है। कमांडो दस्ता कुल मिलाकर मंदिर की सुरच्छा को लेकर पुखता इंतिजाम किये गए हैं। शरतधालों के लिए भी कोई दिक्कत ना हो उनके लिए चैनल बने हुए हैं। खिचरी मेले में पूरे जोन अस्तर की फोर्स लगी हुई है। तीन स्पी अस्तर के अधिकारी लगे हुए हैं जो तीन सुपर जोन के परभारी हैं। गोरकपूर जोन के 11 जनपदों की फोर्स खिचरी मेले में लगाई गई है। इसके अधिरिक पुलिस मुख्याले से भी राजपत्रित अधिकारी लगे हुए हैं। पहले हम लोग दो शिफ्ट में ड्यूटी करते थे लेकिन अब तीन शिफ्ट में आठाट घंटे की ड्यूटी कर रहे हैं। इस समद्ध में गोरकपूर नियूस से बात करते हुए एड़ी जोन अखिल कुमार ने कहा। करें सवुचा करवी की लोग है। सुचित करें सवुचा कर देखें इस पर बच हुए। आप नियूस से बाविजन वोटब करें आप है। सवुच्छता हम सबी का करचंग नहीं है। आप सरी बाविजन जोन पर जोन बने में जाएगी। जब एंटी संत कबीर नगर जब एंटी यह जो पित लाइं पर है और जबा शुरक्षा कर्मी और सुदुद साथ शुरक्षा शुरक्षा अगर पंदी मेरी नगर पंदी मेरा शुपता है अगर मंदीर मेरा खरान वे सहर करें और सुद्धि एयं भाइत से सार्ल माईश रोड आवा कालcla शुरक्षा कर दो नंबर गेट से इंट्री हो गी आपके आपको जा रहा है बाहर जाना है बाहर से निकलो उदर से सामने से निकलो कर दोगा मेरा दाने दन्जार कर रही है अल्वान गुदें के सामें वर्टिकेंड रतर्ति आप से नहीं है अद्विकेंड रतर्क अल्वान गुद्धार प्रफिश्ण के रहे है मेला तारे बन्या करना है जान गुद्धत का है प्रेंग गवार फोनि दपार्ब कर दो है आपको आपको आपरातुगा है आपकी पर्णी निप्रातुगा है आपकी पक्रिस जुमर्ण अभी किया योगी जी सबी परसलाखे होता है साहे देखित पर्पिश्टा है माना पर कर रहा है मेला धाने पर अभी वहां से आवाई कर दो पर कर दो कर I. घ. माने पर थक्राव मेल क्र लुक एंद्पां जाए साथ नहां, धक् tightening प्राइब नहां? बीडिक मेली में जाना हो वी पाद कवे आओ जो है किती हैं नहीं हो पाद से गेंगे आप आप मकर्सागूनितार आप पर मिखेल से जरीक होर द्सक्राइब पर आज बार काफी संख्या मेली आघी जैसा आप देख सकते हैं काफी घ्र कर्षां को दिख अगें, काफी लोग देशन करें, अच्छा मोहाल में देशन हो रहा है, तो रहे की वहत्ता ववस्ता की डिए कि टाकी सद्धालों को कोई दिक्कात निए हैं, चैनल जिनके देशन को आना है, किस वास ती आएंगे मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ गुरु गोरकनाथ बाबा को पहली खेचरी चढ़ाएंगे मकर संकरांति का पर पूरे एक महीने तक चलता है लेकिन 14 जनवरी को बड़ी संख्या में दूर दराजवा गाउं से आई शरत धालों ने परंपरा के अनुसार शनिवार को भी खेचरी चढ़ाई जिसके सम्मन्द में शरत धालों ने बताया कि काफी सालों से गुरु गोरकना जीवन था तब भी हम बाबा के दर्शट के लिए आते थे दस वरशों से हम खिचरी चढ़ाने के लिए गोरकनाद मंदिर आते हैं और यहां आने के बाद हमारी कई मनुकामनाई भी पूरी हुई है यहां बाबा के मंदिर में जो भी मनुकामना मांगता है वो पूरी होती ह सच्चे दिल से जो भी फर्याद करे वह गुरू गोरकनाद जी पूरा करते हैं यहां से कोई खाली हाथ नहीं जाता है यहां आने के बाद बहुत ही शान्ती और बहुत ही स्कून मिलता है शरद्धालू ने बताया कि बाबा गोरकनाद को चावल, दाल, मीठा, गोड़ तवाम तरह के परसाथ चढ़ाय जाते हैं इस समन्द में गोरकनाद नीव से बात करते हुए शरद्धालू आरती गुपता, विवेक धर्दूबे, बिर्जेश सिंग, राजू परजापती, संतोष परजापती, नगीना एवं अमित गुपता ने कहा जो मनदे के अंदर मिला है, जिरका दी हो, वो तुकता परजेश के संसे मुपत्री, इस पीड़ा दीश्वाद, परमपुर्द महराजी के मिसी भी समय में सुरी अंसमिजाद ना होने पाए, इसकी पूरी नजर रखती जा रही है आज इस पावन परभपर शिवावतारी भगवानगुर्द महराजी को तर्फन करते पर लाग ब्राप्त हो रहाए आप एकांड में आए गया इस पूरी जैन सलाथ रांत्री के चार वजे से ही निरान मुंसा जल रही है इस जित आप परंशा बाग साली हैं इताजी को पेज़र कराएं जिन भाई का हो वा आ करके पूले भड़के श्यत्पा हुल्मान मंदिल के सामने छोट परमार दे करके वह प्राप्त कमने जिल भाई का हो वान है और उते पराप करने हैं लेकर के तवा ने श्यत्पा है आटशा है आट अग्याद श्यत्का का आट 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 अग्यादा श्यत्या श्यत्तु है अबसे चाचाब गाज याद दो भीला वाज दो बाता बाता है उस्की में रड़िया लगीना कितłe अब सालों चाचीरी मारे है बहली वरा रहा है क्या का मलता का आशी में है अच्छा लगता है, सब लुग आते हैं घूमने, हम पीच लिया घूमने से अच्छा लग रहा है महल भी अच्छा भी जाए है, जच्छा वजार से सहिरो अप्वास कि हम 15 साल है, यह उतों से हो आंद्रत साल नहीं है यहां शोते थे जा ब सब्सक्राइब मेर्ग मेर्व समस्वर्ज पज्ए पती है कि मेंयाती आहOD कि अ askलू कि असी प्राइब हो जाता है फिंस से अनकी अ था जाता है है यहां पर छाधो मानेता है यह जो को रहना चाहिता फॉक्टे ने किस्टे य Team 2014 शा रहा है किया मांगननेटा पीजनी है कि मंत्री की का भी यहीं पर इसी माध्यन से आया थे हम लोग हर साल दर्शन करने आते हैं देवरिय जीले से हम गुद्पूर के रहने वाले हैं दोसे सरनाथ मंदिर से भी आते हैं करी माधल कमाहल कैसा लगाया मेया कमाहल बहुत संदर और अच्छा लगाँ पहले से तो खुरच तड़ी इस वेज़ा है इस होदा नहीं है कि किते जालों आप यह वह माल से अडिया अडिया कर अभी का समय के दूसाहँसे मेरे जमान है पूरा हो जाता है नमस्कार मेरा नाम पंडित विवेग धर्दुबे है और मैं इसी बगवान की पावन भूमी से ही जुला हुआ हूँ और बताएं भगवान की क्रिपा से देख्याने हुआ है जिवेग विवेग कंडियों भूम भी और चार पांच वर्षों से कुआई रहे हैं और जब खिचली हम नहीं चाहते हैं जब विद्यार्थी जो बनता है तब भी भगवान का दर्शं करने हम उमर्ष जाते हैं और महराज़े की विद्याले महाराना प्रताप से हम लोग अध्यन जद्द हैं तो हम लोग NCC में यहां डोटी भी किये हैं तो मंदिर से बढ़ाए आत्मिक लगाव हम लोगा रहा है और आज देखें सायंकाली दर्शन करना है आप सुवाब तो आवर से खिचली चरहने भी हम लोगाएंगे सबस्यादा नहीं की महत्ता देखेंगी ऑग जूबही मानता मान करें आप भगवान को खिचली चरहने करें और खिचली चाहते हैं तो आपकी मंदở पूरी होती है यह पें यहां की मानी ही भाएगाए हम तो हैं गीता पर से रहने वाले गीता पर दो दूरब को के लिए राजु पृजपती नाम है किसे शालों को रहे हैं यहां पर सब्सक्रान जिए बहुत अच्छा लगता है सर रहा करके बहुत खुषिए मिल्की यहां पर आपके एक अच्छा साफ अनुआ वक्ता है आपराकर कि अभवान जी का दर्सन अभी तमर्ण लख में से आया है सर्फ गुंजा है अब किते सालों से यहारी है किसी भी चलाने लख मंदिर है यह अच्छा लगता है अच्छा लगता है गये हैं जहां पर लोग पहुँचकर बड़ी संख्या में खरीदारी करने के लिए लगे हुए है ऐसे में मुखमंदरी योगी आदितनात की पहल पर टेरा कोटा के विस्तार और व्यापार में बढ़ावा सहित विबिन परकार की योजनाओं को संचालित किया गया है साथ ही इस कला को ओडियोपी के तहद भी रखा गया है जिससे इस कला से जुड़े लोगों को बहतर से बहतर लाव वसुई धाय मिल सकें वहीं इस कला का परचार परसार भी व्यापक अस्तर पर किया जा रहा है मेला परसार में लगे विबिन टेरा कोटा के स्टालोप पर लोग विबिन परकार की कला किरतियों को देखकर मोहित हो रहे हैं और उची दामों में इन कला किरतियों की खरीदारी भी कर रहे हैं वहीं टेरा कोटा की दुकांदार इतेश ने बताया कि टेरा कोटा में हाथी का स्टेंड हाथी घोड़ा गुल्लक कच्छुआ म्यूजिक मैन लाल्टेन जोपडी धर्बान जैसे आइटम गरहां की मांग पर रखा गया है उन्होंने कहा कि लोगों में कच्छुआ और म्यूजिक मैन की ज्यादा डिमांड है वहीं उत्तर परदेश राज इगरामीर आजीवी का मिशन परबंधन इकाई की अंतरगत मैला उत्पादक समू का स्टाल भी लगाया गया है जिसमें पाली बलाक की रहने वाली संगीता ने इस समू में कुल 15 महिलाएं काम करती हैं उन्होंने कहा कि इस बिजनस से हम सभी खुश हैं सभी महिलाएं महीने का तीन से चार हजार की आमदनी कर लेती हैं उन्होंने कहा कि इस्टाल से लोग बहुत पसंद से सामान की खरीदारी कर रहे हैं इस समंद में गुरगपूर नि कि अचल अबी कि अचल रगत कि अंचा है कर से मौशए ज़ाद बया तर मॉशए ज़ती हो ज़ा है देल का ज़ार है दो एकाट दोने दोने आपको आपको एंदेन नहीं तो चाने कुट डाड़ डिन बार दोने का ज़ा है कर दो कर दो कर दो गुर दो लोग कर दो कर दो ओर गलाव कर दे हैं पापर कहा है, पापर इसका रिकाडिन लेने की, एक बन हमारे बलांट दे भी है आगी है। थल्ट का अलेक आचेकर हैं, सब नोहीं करते हैं, ये यावले काचार है, सब हर का ही बनाया हुआ है, हम लोग समूघके वरते मिल्क करकी हो लोग बनाते हैं. संगीता रावत तिवरान से पाली बलाग से तिवरान गाउ से क्या सी? क्या सिस्टेस टर्ला गाई है यहां हमारा यह सब राशन वाला है आइटम रागी का आटा है बाजडा है मकई है सत्तु है बेशन है हल्दी है और सामा कोदो का चावल है रागी लड़ूती लड़ूचाना बेशन और नमकीन भी बनाते हैं दर्मोट अपने खुद बनाते हैं क्या बजार कुदा नहीं हम लोग 15 महिला हैं पहले उत्बातक समू बनाए पहले बना बनाएंगे और उसको पैकेट बनाके मार्केट में पहले पिसवा आते थे पैकेट पनाके आओ उसके पास से घर घर इसकूलों पे बैंक और दीदियों की घर बेचने बेचना सुरू कर दिये उसके पास से तो हमको हमारे संता से भी सपोर्ट मिलने लगा संता से सपोर्ट मिला है तो जहां-चाही स्टॉल लगा वहां वहां लोग जाने लगे और उसके बास से हमको यहां चिडिया घर में भी माने मुखमंत्री जी के तरफ से हमको चिडिया घर में दुकान मिल गई है वहां हम डेली लगाते हैं इस समय हमारा पहले मपला बिजनेस तीन हजार से सुन कर किये दिए अगारा वर में आलली हम 15 महिलाये हो वह भी महीने vo instructaur चऱ पाउनषसर रुपिया जैसा हमारा चलता है सेलिंग होता है जो वह वंभी कम आ परिवार का और जो हमारी गर पंद्रे दीदिया है उनका भी हम लोग आपस में अपना पालन पोशन कर सकते हैं हमारे दीदियों के धन्यबाद करते हैं और जो हमारे समू के बियों है अधिकारी है जिला प्रबंध्र कर उसको भी हम अपने देश्थे दिल से उनको धन्यबाद देते हैं निम्हारा सरीता नाम है, बोरवडर व्लाक से आई हूँ, हम लोग समय बनाई हूँ है, अवरतों का ग्रूप है, हम लोग घर पर ही सब तैयार करते हूँ हम आवले से तीन परकार का समान बनाते हूँ, यह से आवले से मुरब्बा हो गया और अचार हो गया इसके बाद आचार भी बनाते हैं, याम का आचार है, मिक्स आचार है, कठल का आचार है, जिस चीजर में जो चीज मीड़ता है, वह हम लोग समन तयार कर देते हैं, और हम लोग का पुरा बीग जाता है. किस तरह साब में इस पेला है, हम जैसे कि हम यह बिजनस सुरू के जैसा ही मेले में हम गए देखे, सब यह औरते छोटा-छोटा मतब लेकर करके, हम भी सोचे यह बिजनस हम क्या नहीं कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं, तो हम पहले थोड़ा सा पांच हजार का इसमें लागत आए और रीच शर्फर ने जखिये हम तीन दीर के अंदर में हम दारे हज़ा रुपिया पालाते हैं, ऐसा ही हमारा रोजगार बढ़ता के अब आगे बढ़ते हैं, अब से भारत्री आ, किस तरह कर यहां पर इसमें आप इसमें लूगा है, यह महट्शो लगा है, यह गवर वो सब लोग अपने हाथ से ही बनाते हैं यह जए जो आयटा में आती है लंटेन है वो पस्थ रहा है आप के थे अयह मुत करें है बनाते हैं जो चीज हम लोग बनाते हैं वो सब तो यहां पर फिलाल है ही जैसे कि दरबान हो गया यह प्रांट हो गया वह यह हाथी हो गई लांटेन हो गया यह बड़ा टेवल हो गया यह सब बनाते हैं और भी जो कुछ बनाना चाथ बनवाना चाहते हैं वह भी बन जाएग कश्टमर को बहुत पसंदार है यहां पर समान पहुत जदा भी का है हम लोग माल मंगमाएं घर से भी आज भी आएगा अधिया मेटकल क्या किसे ब्लोटोला रित्यसमनी जंगल इकला नमबर दो ब्लोटोला तेरा कोटा की स्टॉल लगी है तेरा कोटा में हम लोग इस हाथी का स्टैंड रखें हाथी रखें गोड़ा रखें गुल्लक है कच्छुआ है फिर म्यूजिक मैन है लाल टेन है फिर जोपड़ी है बहुत सारी आइटम है दर्वान दिया है किस्टमर लोगी बहुत अच्छी इस्तितिया भी तो सेल हो रहा ह है अच्छा सेल हुआ है 11 तारिक से स्ट्रॉल लगा है हमारा यहां पे और 17 तक लगा रहे हैगा नया तो सर न्यूनी आइटम निकालते रहते हैं हम लोग जैसे कस्टमर की ज्यादा तर कश्मों क्या मांग होते हैं ज्यादा तर तो ये कच्छों अभी डिमांड हो रहा है और म्यूजिक में डिमांड हो रहे हैं जी इंजिनियर सिटी चैप्टर गोरगपूर के नए कारकारडी का शनिवार को बैंक रोड इस्थित नेजी होटल में शपत गरहर समारो का आयोजन हुआ इस उसर पर संस्था के इंजिनियर ए इंतिरपाठी ने ने चैनित कारकारड इस उसर पर संस्था के नए सदस्यों को एक दूसरे से मिलवाया गया है एवं APGC सदस्यता परमारपत्र भी दिया गया है उन्होंने कहा कि आगामी वर्ष 2023-2024 में मुझे अध्या चुना गया है संस्था के कार और दिशानिर्देश मुझे दिये गए हैं उसको मैं और मेर पूरी कार कारी जो भी संस्था और उसके सदस्यों के लिए तरक्य के रास्ते पर होगा उसके लिए हम और हमारी टीम निरंतर कार करते रहेंगे उन्होंने कहा कि हमारी प्रात्मिकता यह है कि जगा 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 जो भी संस्थाए हैं जहां किसी प्रकार की समस्य आ रही है उनको सुचारू रूप से बनाने की पूरी कोशिश की जाएगी इस उसर पर कॉर्डिनेटर इंजिनियर अमित कुमार, इंजिनियर राजेश सिंग, शाह आलम उपस्तित रहे इस समन्द में गोरकपूर ने उस से बात करते हुए इंजिनियर सिटी चैप्टर गोरकपूर के सचिव, पावनीश कुमार वा अध्यश असुतोष चंद्रा ने कहा इसके समझ, यह सफत लेता हूँ मैं अपने पद की गरिमा के अनुसार अपना कार आचरण वर बेवार रखूंगा मैं अभी सपत लेता हूँ कि अपनी बाधिक, सहचिक एवन मानसिक छंता कापूर प्रयोग करते हुए संस्था के नियमों का पालन करूंगा एवन इसके उदेश, पूर्ती तथा प्रगतियत निरंतर प्रयास रख रहूंगा इसके समझ या सपत लेता हूँ कि मैं अपने बाधिक गर्मा के अनुसार अपना कार आचरण वर बेवार रखूंगा मैं अभी सपत लेता हूँ कि अपनी बाधिक साइची एवन मांसी छंता का पूर्प्रयोग करते हुए संस्ता के नियमों का पालत करूंगा एवन इसके उदेश पूर्ति तथा प्रगति भेतु निरंतर प्रयास रख रहूंगा थांग यू इसी तरह से विशमने इंगिनियस की तरह है वो भी चाहा रही है कि अपना चकते दो रख कूर फो चकते हमारा ली को हज़ेगे स्वाइब जितनी सवस्वायं कि उनने आपके रितम में काम करें इसे इस पर रहाई जरौत महीं है जितनी सवस्वायं किसी ने जरौत मुद्धे के इस बड़ा लग्लू है अजिया सहीं सब्सक्राइब जो भी छेत रहें गीडा है टीडिये है जिला पंचायत है उन सभी में जो भी हमारी योगदान मिल सकती है सहर को आगे बढ़ाने के लिए है लोग सवाँ में हम लोग सहर को आगे बढ़ाने का कारी करते हैं हमारे यहां के पैटर्न स्रिजेपी अगरवाल सर है हमारे अध्यच पॉस्तो शंद्रा जी हैं और हमारे पैटर्न सती शर अजया स्रवास्ता सर लोग है हम लोग सहर को जितना भी आगे बढ़ा सकते हैं उसके लिए ततपर रहते हैं सभी गुसरे का सयोग करते हैं सारे भाई मिलकर कारी करते हैं और सहर की छोटी छोटी आउसकताओं को पूर्टी करते हैं, जो भी दिक्कते आती है, रोड नाले हर चीज, सहर में जो भी ट्राफिक की समस्या है, उसको निजाद दिलाने की प्रिया करते हैं, पर शेवसेशन के तहट लोगों को जाकरूब भी करते हैं, मैं पेशे से एक एक इंजिनर और वैलोर में सफसर डिजाद दिला हूँ, आज गोरभपूर एपी जीजी सिरी चेक्टर क्या नई एक्जेक्टर कॉंसल 2023-2024 के सपट गोरभग करों कारिक्रम माज रहा है, इस सफसर पर हमारे संस्ता के संदक्षक जेपी अकरबाल साब, संस्ता के नए हमारे जो पैट्रोन है सतीज सिंगजी और शेवनमीन प्रकास सिंग जीजी है, और हमारे संस्ता के भूरभ अध्यक्ष पीरियाज गौतम, इंजनेर अजय श्रवास्तो , संजय मडी , संजील सिंग , पैंडे , संस्ता के बरिश सदस और समान सदस ann सब्सक्राइब के लिए अगामी वर्स 2023 के लिए नई टीम में अध्यक्ष मुझे मुझे अमित किया गया है संस्था के कार जो दिशा मिर्देश मुझे दिए गया है इसको मैं और मेरी पूरी कार काड़ी है जो भी संस्था और सदस्थों के लिए प्रग्टी के रास्ते पर होगा उसमें तक पास हम हमारी टीम करते रहेगी साथ हैं हमारे पर्तिमक्ता है आएद अधन बादाए आ रही हैं विवागों में बहुत सारे ऐस्य हैं जहां पे एंजीरز का अजिसन समझसाय आती हैं जैसे कि क्या आशे सम्झसाय थे जो पूरुम जिसको कुमाच्षी तर विवाग में जन्वरी माह में लगातार शीत लहर और कोहरे की वज़ा से आम जन्मानस को काफी परिशानिया उठानी पड़ रही थी लेकिन दो दिनों से मौसम कुछ खिला हुआ दिख रहा है इस समद में आपदा विशेशक गौतम गुटा ने बताया कि लगातार घने कोहरे से दो दिन में लोग काफी अच्छा महसूस कर रहे हैं धूब निकलने की वज़ा से अभी भी मौसम पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है उन्होंने बताया कि मौसम भाग के अनुसार अभी 20 तारिक तक शीत लहर और कोहरा चाया रहेगा और मौसम फिर बदलेगा और ठंड अभी भी बरकरार रहेगी उन्होंने जनता से अपील करते हुए कहा कि अपने आपको लोग बचा कर रखें और घर से अवशकता पढ़ने पर ही निकलें अपनी गाडियों का हेड लाइट जला कर चलें ठंड से अपना बचाओ करें उन्होंने कहा कि अभी दो दिन बाद से और घने कोहरे लगने के आसार हैं शीत लहर की संभावना और बढ़ सकती है उसको देखते हुए जिला परशासन द्वारा समुचित कारवाई पूरी ततपरता के साथ किया जा रहा है उन्होंने बताय कि जिला परशासन के सभी अध रधालों से अपील करते हुए कहा कि सभी लोग किर्पया अपने आप ओ ठंड से बचाएं और साउधानियां बरते हैं इस समन्द में गोरगपूर निउस से बात करते हुए जिला आप दाविश शग गौतम गुपता ने कहा अधि वाहन चाल्फों के बिरोगी है आइसी क्यों यह नमबर प्लेट नहीं है या उनके वाहन पर को एपी नमबर पी वह वाहन चाल्फ करकार दीलर के भूब कर दीजिए हैं इस वी तोरी नमबर प्लेट नमबर पाले है हाँ इतर्म यह सही है कि मौसम थोड़ा सा खिला है इस समय दिन में धूबी पर आप निकल लही है लेकिन जो इंडियन मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट द्वारा और जो औरने सोसे से जो इन्फॉर्मिशन प्राप्त है तो भी एक दो दिनों बाद से फिर से टेंस तु व जला प्रेशास सभी जाने कांट दिन को दिया लिया है इस सिर्वास खता गे 다रा ची तो वर्तमान समय में जिस तरी के से कम्मल वितरह की का बाद कि बाद की जाई अलाव जलाया जाने की भी कारवाई की जारी है, रेन बसेरे भी क्याशील किये गए हैं, खिश्री मिले की दिश्टिकत समुचित ववस्ताएं नगर नीगम और अनेट डिपार्टमेंट्स द्वारा किये गए हैं, तो इस तरीके से समुचित ववस्ताएं सुनिशित हैं, और समय सभी लोग इसमें परतिभाग भी कर रहे हैं, तो इसमें अपने आपको सुरचित रखते हुए इसमें परतिभाग करें, और जो भी जिलापरशाशन द्वारा जो भी दिशा निर्दीश दिये जा रहे हैं, उसका समुचित पालन करें, जिसे की स्वें और आपने आ पालू शुक्रवाल साम से ही पहुशने लगे आस्तावान बाबा गुरकनाथ को चड़ाये जाने वाला अन्य वर्स भर वित्रित होता है जरुत मंदों में खिचड़ी मेला में पैसा चीनने वाली दो महिला अभियुकताओं को गुरकनाथ ठाने की पुलिस ने किया गरिफतार एक हसार एक सो बीस रुपिया नगद वपर्स किया बरामत भेजा जेल स्पी सिटी कि शुकुमार विश्नोई ने दी जानकारी सांसत विधायकों की साथ सीयम योगी ने की गुरकूर मंजल के विकास कारियों की समीक्षा बैचक कहा जनकांक शाओं के अनुरूप नए विकास कारियों के प्रस्ताव देज जनप्रतिनी धी पीएम मोदी के मार्ग दर्शन में विकास की नई पहचान के साथ आगे बढ़ा है गुरकूर मंजल सार्वजनिक अस्तल पर अश्लील प्रैंक वीडियो बनाकर सोसल मीडिया पर डालने वाले अब्युक्त अमित यादों को कैंट आने के पुलिस ने किया गरिफतार भेजा जेल सियो कैंट योगी इंडिर सिंग ने दी जानकारी दिवंगत होमगार्ट्स जवान के परिजन को सीम योगी ने 134 लाग का चक ज्यूटी से घर जाते वक्त गत वर्स 18 मार्च को सड़क हादसे में नारदमूनी की हो गई थी मृत्यू मुख्यमंत्रियोगी आदितिनात ने कहा भरण पोशन और बच्चे की सिक्षा में नहीं आने दी जाएगी दिक्कत चिल्वाताल थाना शेट्रे के मानी राम सिक्ट और बाजार चौराहे के पास खड़े पिंटू सिंग का चैन वा पैसा चीनने और जान से मानने की नियत से गोली मानने के आरोपी गोरवियादो उर्फ गोलू जिते इंडर मौरे और नागे इंडर मौरे को चिल्वाताल और स्वाट पुलिस की टीम ने किया ग्रिफतार दो पिस्चल एक तमन्चा किया बरामत भेजा जेल एस पे नौर्थ मनोश कुमार रवस्ती ने दी जानकारी मकर संक्राथी के परवव पर गुरकनत मंदिर वश्त दालो की सुरक्षा के दस्टिकत ATS कमांडो दस्तावा ब्लैक कैच कमांडो सहित भाली संक्या में पुलिस बल किये गे तनात इडिजी जोन अकिल कुमार ने कहा मंदिर के अंदर भी है फोर लेयर में मल्टी सेक्यूर्टी प्लान सुरक्षा के है पकता इंतिजाम सा कुसल संपने कराएंगे कि चुड़ी मेला पंदर जन्वरी को है मकर संक्रांती का पर्व लेकिन चौदर जन्वरी को बड़ी संख्या में दूर दराजवा गाउंस याई शुद्धालू ने अपनी परंपरा के अनुसार गुरु गोरक नात को चड़ाई खिचड़े शुद्धालू ने कहा सच्चे दिल से जो भी फर्याद करे उसकी पूरा करते हैं कुरु गोरक शनात जी मनोकामना यहां से नहीं जाता है कोई खाली हाथ गोरक पूर महसों में लगाए गए है विविनि प्रकार के स्टॉल उत्तर प्रदेश राज ग्रामी नाजीव का मिशन प्रबंध इकाई की महिला उत्पादक समू ने भी लगाया स्टॉल कहा स्टॉल से लोग बहुत पसंद से कर रहे हैं समानों की खरिदारी इंजिनियर सिटी चैप्टर गोरक पूर के नए कारकारणी के सपत ग्रहन स्टमारों का हुआ आयोजन नौन निर्वाचित पदादिकारियों ने कहा संस्था और उसके सदस्यों की तरक्की के लिए करते रहेंगे कारे और लगता शीत लहर और कोहरे से दो दिनों से खिलकिलाती धूप से आम जिनमानस को मिली रहत जिला अब्दा विशिशागे गौतम गुपता ने कहा अभी भी बीस तारीक तक शीत लहर और कोहरे के कार ठंड़क रहेगी बरकरार अब मुझे इजादत दीजिए नमस्कार